हमारे बीच उज्जैन से आदरणीय विधायक जी और बड़नगर से आदरणीय विधायक साहब भी पधारे हैं। मैं उनको भी बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं कि वे भी आचार्य भगवान के आशीष को पाने के लिए इस दिव्य मंच पर पहुंचे। आदरणीय सज्जन भाई साहब के साथ एक पूरा का पूरा जनता की सेवा करने वाला और गुरुदेव के श्री चरणों की प्रसाद को ग्रहण करने वाला एक समुदाय हमारे बीच में है। सबको बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं आदरणीय सज्जन भैया और उनके साथ आए सभी हमारे अतिथिगण आएंगे और गुरुदेव के
विधायक मनोज चावला जी,
विधायक जी महेश जी परमार साहब और महेश जी चाव, मनोज जी चावला साहब हमारे बीच हैं। हम सबका करतल ध्वनि के साथ आ, साथ में मनोज जी राजानी साहब है। मैं निवेदन करूंगा करतल ध्वनि से हम सबके मान वंदना के इस दिव्य आयोजन को पूरा करते हैं। दोनों हाथ उठा करके जोरदार तालियों के साथ हम सभी
हेलो। करुणामयी हेलो गुरुवर, करुणामयी गुरुवर आए हैं यहाँ, करुणामयी गुरुवर आए हैं यहाँ, गा रही है ज़मीं, झुक गया आसमां आसमां आसमां, करुणामयी गुरुवर आए हैं यहाँ।
सभी गणमान्य श्रेष्ठी, सभी श्रेष्ठी वर्ग गणमान्य साथी लोग आचार्य भगवान को, उसके बाद अंतर्मना मुनिश्री को और पूज्य सौम्य मूर्ति पीयूष सागर जी के चरणों की वंदना करके अपने जीवन को धन्य कर रहा है। मैं निवेदन कर रहा हूं आप सबसे भी, उनके साथ हम भी अपनी श्रद्धा और विश्वास उनके श्री चरणों में रखें तो वो सारा का सारा बल हमारे जीवन में भी पहुंचेगा।
शौकत हुसैन, मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महामंत्री।
मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महामंत्री आदरणीय शौकत जी हुसैन साहब भी आचार्य भगवान के चरणों की वंदना कर रहे हैं। हम उनकी भी मान वंदना करते हैं, हम उनके लिए भी मानपत्र पढ़ते हैं, हमारी तालियों का मानपत्र हम उनके लिए पढ़ते हैं, जोरदार तालियों के साथ।
पुनः आज आचार्य भगवान के चरणों की वंदना करने के लिए राजकुमारी ईसाबेला जी भी पधार रही हैं। अपने पूरे परिकर के साथ वे इस सभा सदन में अपने पुण्य को इकट्ठा करने और हमारे पुण्य को अभिवृद्धित करने, हमारे उत्साह को अभिवृद्धित करने के लिए यहाँ पधार रही हैं। साथ में थाईलैंड के मिनिस्टर भी हमारे बीच में हैं, बैंकॉक के मिनिस्टर भी हमारे बीच में हैं। मैं सब नेपाल से भी मंत्री जी हमारे बीच पहुंच चुके हैं और निश्चित ये सब लोग आज आचार्य भगवान के आशीर्वाद को लेने अंतर्मना मुनिश्री के स्वर्णिम जन्म जयंती महोत्सव को अपने जीवन का श्रृंगार बनाने और साथ में पूरे के पूरे आयोजन को एक अभूतपूर्व आयोजन बनाने के लिए हमारे बीच में आ रहे हैं।
गुरु ने हमें देखा होकर मेहरबान, गुरु ने हमें देखा होकर मेहरबान, गा रही ये ज़मीं झुक गया।
आ, नेपाल से और नेपाल से हमारे बीच सांसद रमेश जी लेखक साहब हैं। मैं बहुत सम्मान के साथ उनको भी आवाज लगा रहा हूं कि वे भी पधारें और हमारे सज्जन भैया हमारे अतिथि का दिल से आत्मीय अभिनंदन करने के लिए तैयार हैं। और केंद्रीय पर्यटन मंत्री थाईलैंड से सोमसोंग जी भी हमारे बीच में हैं, जो आचार्य श्री के चरणों की वंदना कर रहे हैं। और नेपाल के सांसद जी का हमारे आदरणीय सज्जन सिंह वर्मा साहब स्वागत कर रहे हैं। उनके माथे पे सत्कार का तिलक लगाते हुए बड़े आनंद के साथ हम उनकी मान वंदना करते हैं।
आ, इस मान वंदना के अभिक्रम को हम यहीं पर विराम देते हैं आचार्य भगवान के आशीर्वाद के साथ इस मान वंदना की। और अब दूसरे अनुक्रम को प्रारंभ करने के लिए मैं बहन श्रेया को आवाज लगा रहा हूं कि वे आएंगे और मंगलाचरण के दिव्य भैया महाराज जी का माइक चालू करें।
जो लोग भी मंच पर खड़े हैं, जिनको बुलाया है और जिनने श्रीफल चढ़ा दिया है, वो हमारी मुख्य अतिथि चीफ गेस्ट अपने यथायोग्य स्थान पर जाके बैठे, विराजमान हो जाएं। समय की सुइया हमारी अवधि को पूरा कर रही है। आप सब हमारे अपने हैं, प्रसंग पूरा आपका अपना है, विलंब अपनों से ही होता है।
एक छोटा सा निवेदन आज मैं इलेक्ट्रिक मीडिया वालों से भी निवेदन कर रहा हूं, प्रिंट मीडिया वालों से भी निवेदन कर रहा हूं, और जितने भी हमारे गेस्ट, जितने भी हमारे फोटोग्राफर्स हैं, उनसे एक बहुत साफ शब्दों में निवेदन कर रहा हूं कि आप कोई भी मंच पर नहीं पहुंचे, क्योंकि पारस चैनल पर और जिनवाणी चैनल पर लाइव हो रहा है और जब आप आते हैं तो जिनको दिखाने के लिए जिस आयोजन के प्रयोजन को लेकर के हम लाइव करते हैं उसमें हम वो कुछ भी नहीं दिखा पाते, वहां पर देखने वाले भी दुखी होते हैं और बाद में जब हम उन चीजों को देखते हैं तो हमको भी बहुत कहते तो कितना गंदा लग रहा है।
फोटोग्राफर से बोलते रहो।
सो निवेदन करूंगा सब लोग अपनी अपनी मर्यादाओं के साथ इस पूरे आयोजन को एक बहुत आनंद का आयोजन बनाने में हमारा सहकार और सहयोग करेंगे। चलते हैं, दोनों बहनें हमारे बीच में हैं और मंगलाचरण के साथ आज इस सभा की द्वितीय शुरुआत हमारे बीच में कर रही है। जोरदार तालियों के साथ श्रेया युगल, युगल श्रेया।
वंदे जिनधरम वंदे जिनवरं वंदे।
योग सिद्धाय सिद्ध बुद्धाय भद्रभावाय ही नमो। विश्वपूज्याय पूज्य भावाय शर्मपूज्याय ही नमो। वागीश्वराय वागंभीराय वाग्मिताय ही नमः। गुरुदेवाय गुरुवक्त्राय गुरुचरणाय ही नमः। परब्रह्माय ब्रह्मरूपाय रूपशुद्धाय ही नमः। गुरुदेवाय गुरुवक्त्राय गुरुचरणाय ही नमः। परब्रह्माय ब्रह्मरूपाय रूपशुद्धाय ही नमः।
तालियों के सत्कार के साथ इस सभा को और आगे लेकर के चलते हैं। निश्चित ये सभा एक ऐसी अनोखी सभा है जहां पुष्पगिरी के भगवान पार्श्वनाथ का अतिशय पद्म प्रभु भगवान की मनोज्ञता, आचार्य पुष्पदंत सागर जी का आशीर्वाद, प्रसन्न सागर जी की तपस्या और सौम्य मूर्ति की मुस्कुराहट का अभूतपूर्व संगम इस दिव्य मंच के इस व्यासपीठ पर हमको दिखता है। चलते हैं, मैं बहुत सम्मान के साथ हमारे महोत्सव की अध्यक्षा आदरणीय सरिता जी को भी आवाज लगा रहा हूं कि वे अपने परिकर के साथ ऊपर आकर के हमारे मान को बढ़ाएं। महोत्सव के महामंत्री आदरणीय आर सी गांधी साहब को भी आवाज लगा रहा हूं कि वे भी हमारे मान को बढ़ाएं। महोत्सव के स्वागताध्यक्ष आदरणीय सुभाष भाई साहब को भी आवाज लगा रहा हूं, आदरणीय सुभाष जी बड़जात्या साहब को, कि वे भी मंच पर आकर के हमारे मान को बढ़ाएं। और आवाज लगा रहा हूं आदरणीय गुरु भक्त, परम गुरु भक्त आदरणीय के यू चांदीवाल साहब को भी कि वे भी एक ऐसे गुरु भक्त हैं, एक ऐसे प्रखर मेघा के धनी जो अपने आप में एक बहुत बड़ी शख्सियत रखते हैं। मैं बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं, आवाज लगा रहा हूं साथ में आदरणीय कुलदीप भाई साहब को, जो
डिस्ट्रिक्ट जज है ना, हाँ
आदरणीय कुलदीप भाई साहब को भी आवाज लगा रहा हूं, जो ग्वालियर के डिस्ट्रिक्ट जज होने का गौरव प्राप्त करते हैं, और बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं कि आए और मंच के ऊपर आकर के हमारे मान को अभिवृद्धि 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 दें और आचार्य भगवान का आशीर्वाद लेकर अपने स्थान पर विराजें। चलते हैं सीधे सीधे हम इस संपूर्ण आयोजन में एक ऐसी शख्सियत है जिन्होंने बहुत सारे विद्वानों को अपना पैनापन, अपना ज्ञान, अपना अनुभव देकर के विद्वत्ता के लिए तैयार किया है। आदरणीय डॉक्टर शीतल प्रसाद जी साहब हमारे बीच में हैं। मैं बहुत सम्मान के साथ आदरणीय आशीष भैया को कहूंगा, पंडित आशीष जी आचार्य को, कि आदरणीय शीतल प्रसाद जी साहब को मंच पर लेकर के आए और आज की सभा के एक मनोरंजन के साथ, एक मंगलाचरण के साथ मैं अगले अध्यात्म के मंगलाचरण के लिए इस दिव्य सभा पर, जहां पर पंच परमेष्ठी के प्रतीक में परमेष्ठी के रूप में आचार्य भगवान भगवत्ता के सिंहासन पर विराजित हैं, इस सभा के द्वितीय मंगलाचरण के लिए अपनी बात को रखने के लिए आदरणीय शीतल प्रसाद जी को आवाज लगा रहा हूं कि वे आएंगे और अपनी बात हमारे बीच श्रीफल पहुंचाएं।
सुदोष शांत्या वीतात्म शांति शांतिर्विधाता शरणं गतानां भूयाद् भवक्लेश भयोपशान्तै शांतिर्जनो मे भगवत् शरण्यः शांतिर्जनो मे भगवत् शरण्यः शांतिर्जनो मे भगवत् शरण्यः। बोलो शांतिनाथ भगवान की जय, बोलो पार्श्वनाथ भगवान की जय, चतुर्विंशति तीर्थंकर भगवान की जय, पूज्य आचार्य पुष्पदंत जी महाराज की जय, पूज्य मुनिवर प्रसन्न सागर जी महाराज की जय, आचार्य संघ की जय।
पूज्य आचार्य श्री के चरणों में त्रिवार नमोस्तु करता हुआ, पूज्य मुनि श्री के चरणों में त्रिवार नमोस्तु करता हुआ, आज ये महान अवसर है कि सभी श्रावकों को पूज्य मुनि श्री की भक्ति करने का अवसर प्राप्त हुआ। वस्तुतः पूज्य मुनि श्री शांति सागर जी महाराज के पथ चिन्हों पर चल कर के अपनी तपस्या को आगे बढ़ा रहे हैं। एक भक्त ने पूज्य आचार्य शांति सागर जी महाराज से पूछा कि पूज्य आचार्य श्री, आप जो ये तपस्या करते हैं, उपवास करते हैं, इसका फल क्या है? तो आचार्य श्री ने पूछा कि आप ये बताइए कि आप क्या सोचते हैं, आप श्रावक भी उपवास करते हैं। तो उस श्रेष्ठी ने ये कहा कि हम जो उपवास करते हैं उससे हमारा मन रुकता है, चित्त जो चंचल रहता है वो स्थिर हो जाता है। तो आचार्य श्री ने कहा कि ये उसका उद्देश्य नहीं है। उपवास करने का जो उद्देश्य है, प्रयोजन है, वो तो वस्तुतः कर्म की निर्जरा है। कर्मों की निर्जरा यदि नहीं हुई तो उपवास करने का कोई प्रतिफल नहीं है। आप सभी जानते हैं कि अपने जैनागम में एक जगह लिखा हुआ है कि चतुर्थ काल में जो मुनिराज एक हजार वर्ष तक उपवास करते थे, और आज जो हमारे मुनिराज इस हीन संगनन में सौ वर्ष भी उपवास कर ले में तो एक हजार वर्ष का उपवास और सौ वर्ष के उपवास बराबर होते हैं। तो इस पंचम काल में, इस कलयुग में वस्तुतः पूज्य मुनि प्रसन्न सागर जी महाराज जिस प्रकार से अपने अंतस्थल को जागृत करने के लिए और अपनी कर्मों की निर्जरा के लिए जो उपवास कर रहे हैं, आज पूरा विश्व में एक अनोखा उदाहरण बन गया है। क्यों? दर्शनेन जनिंद्राणाम साधूनाम वंदनेन च नाचरम तिष्ठते पापम छिद्रस्ते यथोदिकम। वस्तुतः पूज्य मुनि श्री आचार्य श्री पंच परमेष्ठियों के दर्शन करने से जिस प्रकार से एक चुल्लू में पानी होता है और उसको हम ले लेते हैं और वो पानी खिर जाता है, उसी प्रकार से पूज्य आचार्य श्री मुनि श्री आचार्य संघ के दर्शन करने से हमारे जन्म जन्म के पाप जो हैं उसी प्रकार से खिर जाते हैं। इसलिए हम सभी जो यहाँ पधारे हैं वस्तुतः अपने कर्मों की निर्जरा करने के लिए पधारे हैं। अभी जो यहाँ पर विद्वत जन पधारे हैं, पूज्य मुनि श्री से काफी देर तक चर्चा हुई। पूज्य मुनि श्री ने जिस प्रकार से उपवास के फल को प्रतिपादन किया और जिस प्रकार से तपस्या का आपने वर्णन किया, सारे विद्वान गदगद थे और जो विद्वानों की जो ग्रंथियां थी बहुत दूर हो गई कि वस्तुतः उपवास करने का क्या प्रतिफल है। तो मैं मानता हूं कि देश विदेश से जो यहाँ पर भक्त पधारे हैं, मैं देख रहा हूं कई देशों से यहाँ भक्त पधारे हैं। वो भक्त जो है श्रमण संस्कृति परंपरा को देख रहे हैं और जो श्रमण संस्कृति परंपरा है वो किस प्रकार से श्रम पूर्वक अपने पुरुषार्थ पूर्वक आत्मा से महात्मा और महात्मा से परमात्मा बन करके अपना कल्याण करती है। इस भावना के साथ में पूज्य मुनि श्री के चरणों में, पूज्याचार्य श्री के चरणों, पूरे आचार्य संघ के चरणों में मैं त्रिवार नमोस्तु करता हुआ पूर्व विद्वानों की ओर से मैं एक बार पुनः त्रिवार नमोस्तु करता हुआ और ये भावना बाता हूं कि पूज्य मुनि श्री अपने कर्मों की निर्जरा करके ऐसे सिद्धालय में जाके विराजें जिससे हम सबको भी आलोकित करते रहेंगे। जैनम जयतु शासनम। धन्यवाद।
आदरणीय पंजी साहब ने, देखिए विद्वान तो बहुत सारे हैं, लेकिन विद्वत्ता के साथ त्याग बहुत महत्वपूर्ण है। आदरणीय पंडित साहब की दो प्रतिमा रूप व्रत पंडित साहब का है। चलते हैं हम एक कदम और आगे। इस पूरे सभा सदन में यह सारा का सारा जो आयोजन दिख रहा है, आदरणीय अशोक भैया जी, अशोक जी दोषी साहब एक बार मंच पर आकर के, हाँ, एक बार अशोक भैया एक बार मंच पे पहुंचेंगे। पुष्पगिरी के आदरणीय अशोक भाई साहब दोषी, देखिए अपना घर हर व्यक्ति संभालता है, कोई बड़ा काम नहीं करता। अपने बच्चों को हर व्यक्ति संभालता है, कोई बड़ा काम नहीं करता। अपने व्यापार को हर व्यक्ति संभालता है, कोई बड़ा काम नहीं करता। लेकिन एक तीर्थ को संभालना घर, परिवार, समाज और बच्चों के संभालने से बहुत ज्यादा है। पुष्पगिरी तीर्थ के अध्यक्ष होने का गौरव, सोचो आप व्यक्ति बंबई में रहता है, लेकिन बंबई में रह करके हर पल पुष्पगिरी की चिंता करने वाला ऐसा चिंतनीय व्यक्तित्व हमारे पास है। मैं आदरणीय अशोक भैया को आवाज लगा रहा हूं, अशोक जी दोषी साहब को। सोचिए आप, पिछले पंद्रह साल से अशोक भैया ने अपना ऑफिस नहीं देखा, उनके ऑफिस तो उनके बच्चे देखते हैं, लेकिन वो मात्र पुष्पगिरी और पुष्पगिरी को देखते हैं। ऐसे जोरदार तालियों के साथ हम उनकी मान वंदना करते हैं, जोरदार जोरदार तालियों के साथ। चलते हैं अब हम, मैं निवेदन कर रहा हूं, बोलने में भी थोड़ा संकोच होता है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है कि सत्य का आईना लोगों के सामने आना ही चाहिए। ये पूरा इतना विशाल सभा मंडप, लगभग हजार व्यक्ति सभा मंडप के बाहर सभा मंडप के अंदर आने का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन बड़ा दुर्भाग्य है हमारा कि हमने जिनको सभा मंडप में आने की पात्रता दी है, वे सभा मंडप को छोड़कर कहीं घूम रहे हैं। तो निश्चित मैं निवेदन करूंगा मेरी व्यवस्थापक कमेटी से भी, और वो लोग जो मेरी आवाज सुन रहे हैं, जो सभा मंडप के अंदर आना चाहते हैं, सभा मंडप में इतनी जगह है कि आराम से हजार व्यक्ति यहां पर आ जाएगा, समा जाएगा, और भगवान के समोषण में कभी जगह की कमी नहीं होती। तो मैं निवेदन करूंगा जितने भी बाहर हैं, बहुत व्यवस्था के साथ उनको ला करके इस परिकर को पूरा करें, इसकी व्यवस्था को पूरा करें। और अब सीधे सीधे मैं परम वंदनीय मैं मैं आवाज लगा रहा हूं देखिए, पढ़ाई कब बहुत अच्छी लगती है, शिक्षा कब बहुत अच्छी लगती है? जब वो दीक्षा वो शिक्षा संस्कारों के साथ फलती और फूलती है। हमारे बीच एक और ऐसी शख्सियत है कि जब वो कहीं जाते हैं तो उनकी व्यवस्था के लिए प्रशासन आगे से आगे सारी व्यवस्था करता है। क्यों? क्योंकि उनको हाई कोर्ट के जज होने का सौभाग्य प्राप्त है, महाराष्ट्र के हाई कोर्ट के जज होने का सौभाग्य प्राप्त है। और वो तो बहुत छोटी बात है, यहां पर आचार्य भगवान पुष्पदंत सागर जी के चहेते होने का सौभाग्य प्राप्त है। और और निश्चित जब संत किसी को याद करता है तब मानना कि उसने अनंत जन्मों तक संत की सेवा की होगी, तब इस जन्म में संत के प्रिय और अति प्रिय बनने का सौभाग्य प्राप्त किया है। मैं आदरणीय के यू चांदीवाल साहब को आवाज लगा रहा हूं। जब वो बोलते हैं तो ऐसा लगता है कि इतनी सूझ, इतनी समझ कहां से आई, तब पता चलता है कि निश्चित ये शिक्षा का ही व्यक्तित्व का निखार है। शिक्षा जब निखर करके बाहर निकलती है तब इस तरह से व्यक्तित्व का निर्माण करती है। आदरणीय के यू चांदीवाल साहब।
परम पूज्य आचार्य श्री पुष्पदंत सागर जी महाराज की जय। आपकी आवाज चाहूंगा। इस महोत्सव के उत्सव मूर्ति तपाचार्य अंतर्मना मुनि महाराज की जय। इस कार्यक्रम को जिन्होंने आगाज दिया, इस कार्यक्रम की जिन्होंने योजना बनाई और सतत अपनी चर्या का निर्वहन करते समय करते हुए कार्यकर्ताओं का संबल बढ़ाया, ऐसे जो पीयूष बांटते हैं पीयूष सागर जी महाराज की जय। समस्त मुनि संघ की जय। आचार्य श्री पुष्पगिरी के गिरिधर है, वे योगेश्वर है। पुष्पगिरी की कल्पना आचार्य श्री ने केवल एकमात्र मानव हित, मानव संवर्धन इस आयोजन को ध्यान में रखते हुए Jain धर्म में जो सोलह सपनों का साकारण रूप बताया है उसके अनुसार यहाँ बनाया है। बंधुओं, आप यहाँ देख रहे हैं पुष्पगिरी का यह विकास होने के पहले आचार्य श्री लगभग पूरे देश में बारह वर्ष भ्रमण करते रहे हैं। दो हज़ार तीन का एक किस्सा बताता हूं। औरंगाबाद में आचार्य श्री आए केवल तेईस दिन के लिए।
सत्तावन घरों में उन्होंने तेईस दिन में कलश स्थापना की और यहाँ औरंगाबाद के लोग बैठे हैं। आचार्य श्री की कलश स्थापना के बाद जो लोग नौकरी करते थे, साइकिल पे घूमते थे, वे आज इंडस्ट्रियलिस्ट हो गए हैं, वो लोग यहाँ बैठे हैं। यही समा आचार्य श्री का मुंबई चातुर्वास में बना। आज यहाँ जो भीड़ आई है, इक्कीस बसें मुंबई से आई है, ये अंतर्मना जी का तो प्रभाव है, पर इसका बीजारोपण जो हुआ है ये दो हज़ार चार दो हज़ार पाँच का जो आचार्य श्री का मुंबई बोरीवली में और चातुर्मास उस परिसर में हुआ है, उसके कारण है। बंधुओं, अंतर्मना जी की क्या बातें बताऊं, पर वे स्पष्ट रूप से कहते हैं कि आचार्य भगवान के सामने मेरा कुछ भी वर्णन ना किया जाए। यहाँ आप जो उपस्थित है, पुष्पगिरी का ये जो रूप आज आया है, मैं उन समर्पित कार्यकर्ताओं को आचार्य श्री और प्रसन्न सागर जी महाराज के साथ पुनः कहता हूं, उन समर्पित कार्यकर्ताओं को दोनों आचार्यों के साथ नमस्कार करता हूं, प्रणाम करता हूं। बंधुओं, ये समा बांधना, ये वातावरण निर्माण करना, इंडस्ट्रियलाइजेशन के जैसा ये काम करना, अपने घर बार को छोड़ के तकरीबन महीना महीना दो दो महीने से ये कार्यकर्ता गण जो अपने आप में करोड़पति है, ये कोई लेबर बोल के यहाँ आए नहीं हैं, ऐसे उन कार्यकर्ताओं को मैं चाहूंगा आप लोग करतल ध्वनि से उनका अनुमोदन करें कि ऐसे कार्यकर्ता समाज को हर जगह मिलते जाए। आचार्य श्री ने पप्पू को परम पूज्य बना दिया, ये भी एक विशेष बात है। उन्नीस सौ नवासी, नवासी, नब्बे में आचार्य श्री कहते थे पप्पू ये लेके आइए, पर अब आचार्य श्री भी कहते हैं महाराज जी ये लेके आइए। पप्पू परम पूज्य हो गया और पप्पू ने अपने पुरुषार्थ से, तप साधना से पुरुषोत्तम हो गया। पर भगवान ने ये कहा है कि परम पूज्य तो सब होते हैं, सदाचार जब ज्यादा से ज्यादा निखर जाता है तो वो पुरुषोत्तम होता है और प्रभु रामचंद्र के किरण ऐसे महामना में दिखाई देते हैं। इस प्रसंग पर आपसे सभी से यही नम्र निवेदन है कि आप आज जिस तरह यहाँ आए हैं, पुष्पगिरी का पूरा अवलोकन कीजिए। यहाँ अनेक व्यवस्था हैं, योजनाएं हैं, यहाँ कॉलेज है, गौशाला है। आप आपके अनुमोदना हिसाब जो भी अर्थ सहाय कर पाएंगे कीजिए। जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र, त्रिवार नमोस्तु।
चलते हैं एक कदम और आगे लेकर के चलते हैं सभा सदन को। हमारे बीच आदरणीय सुमेर जी काला, कमिश्नर जी एस टी से ठाणे मुंबई से हमारे बीच में है। मैं उनको भी आवाज लगाऊंगा कि आए और पूज्यपाद के श्री चरणों में वंदना के पुष्प श्रीफल चढ़ा करके अपना आशीष प्राप्त करें। आदरणीय सुमेर जी खाला, जी एस टी कमिश्नर ठाणे। और चलते हैं बड़े मन के साथ हम और आप सब लोग पूरी आत्मीयता के आलोक में चलते हैं। जी प्रभु, सभा को एक कदम और चलते हैं। आचार्य भगवान ने एक पुस्तक का सृजन किया है और वो पुस्तक जो जीवन के अर्थ को बदलने में एक बहुत बड़ी इमारत का काम कर सकती है, उस पुस्तक के विमोचन के लिए मैं बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं। हमारे बीच महोत्सव की अध्यक्षा आदरणीय सरिता जी हैं। हमारे बीच इस महोत्सव में शिरकत करने के लिए जो फिलीपींस से आए हैं ऐसी राजकुमारी जी, पर्यटक मिनिस्टर जो थाईलैंड से हमारे बीच में हैं ऐसे सोमसंग जी, सांसद महोदय जो नेपाल से आए हैं वे, साथ में महोत्सव के महामंत्री आदरणीय आर सी गांधी साहब, महोत्सव के स्वागताध्यक्ष आदरणीय सुभाष जी बड़जात्या साहब को मैं बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं कि मंच के इस तरफ आप आकर के उस पुस्तक के विमोचन में हमारा सहकार करें। इस तरफ से मैं सारे विद्वत वर्ग से आशीष भैया से निवेदन करूंगा, मां सरस्वती के सारे पुत्रों को मंच पर लेकर के पहुंचे और बड़े आनंद के साथ पुस्तक के विमोचन के लिए हम आगे बढ़ते हैं। साथ में आवाज लगा रहा हूं पुष्पगिरी तीर्थ के अध्यक्ष आदरणीय अशोक जी जोशी साहब को और पुष्पगिरी के चिं, चिंतक विचारक या ये कहें कि पुष्पगिरी की चिंता हमेशा जिनको रहती है आदरणीय के यू चांदीवाल साहब, बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं कि आए। एक तरफ हमारे सारे अतिथि
तबला तबला।
महाराज जी लोग, हाँ, बड़े आनंद के साथ अशोक भैया पुस्तक दे दें।
ये मूर्ति देख कर हम सारी दुनिया भूल जाते हैं। आइए अपने दोनों हाथों को उठाइएगा और पूरे आनंद के साथ गाइएगा। ये मूर्ति देख कर हम सारी दुनिया भूल जाते हैं।
हाँ आशीष भैया थोड़ा इस तरह से डेकोरेशन हो जाए।
ये मूर्ति देख कर हम सारी दुनिया भूल जाते हैं। तेरे दर्शन की है, तेरे दर्शन की उनमें हर तमन्ना भूल जाते भूल जाते हैं। ये मूर्ति देख कर हम सारी दुनिया भूल जाते हैं।
अभी अभी सब लोग अपने हाथ में ऐसे सजा करके रखें। अभी आ, एक बहुत सुंदर आचार्य भगवान का माइक चालू कर दें भैया।
चालू है। मुनि सौरभ सागर जी महाराज प्रसन्न सागर जी के अनुज हैं। उन्होंने भाव से, आत्मीयता से चिंतन किया है जिनागम के आचार्यों के प्रति। चिंतन पटनी हमारे विद्वानों को मैंने आमंत्रित किया है, वो एक बार इसका अध्ययन करेंगे, पब्लिक को साथ में एक बार दिखा देगी। पुस्तक बहुत महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए है। इसके फोटोग्राफर जितने हैं, महत्वपूर्ण पुस्तक है जिनागम के रहस्यों को खोलने वाली। और मेरा विश्वास है कि हमारे विद्वान एक बार इसका पठन अवश्य करें और मुझसे एक बार मिलें कि इस पुस्तक में क्या कैसा लगा, कोई कमी है तो मुझे अवश्य बताएं। मैं इनका सम्मान करता हूं। ऐसे ऐसे दिखाई,
अपने दोनों हाथों को उठाइए।
हाँ, इधर भी सब फोटोज ले लें। इस किताब में बहुत गूढ़ रहस्य हैं आचार्यों की परंपराओं के।
और जिस किसी को भी ये पुस्तक पढ़नी हो आप मुझसे संपर्क साधें, इसका कोई मूल्य नहीं, सिर्फ आपका स्वाध्याय ही इसका मूल्य है।
चलते हैं। विद्वान लोग इस पुस्तक को अपने पास रखें और जितने भी अतिथिगण हैं वे आचार्य भगवान को, मुनि श्री प्रसन्न सागर जी को, मुनि श्री पीयूष सागर जी को।
हाँ, आप ले रखने दीजिए, अपने पा, अपने पास रखिए। आप लोग पुस्तक अपने पास रखेंगे। क्लिप कीप your book, आप अपने पास रखिएगा। हम्म, अच्छा अच्छा, बुला लीजिए उनको, फोटो लेंगे, फोटो लीजिए,
चलते हैं सभा,
ऐसा मुँह करें
तस्वीर तेरी दिल में जिस दिन से उतारी है, तस्वीर तेरी दिल में जिस दिन से उतारी है, फिर
नहीं।
चलते हैं इस सभा को एक ऐसे, भैया बाहर के स्पीकर्स ऑन नहीं है, बाहर आवाज नहीं पहुंच रही, मैं हार्टली रिक्वेस्ट, मैं निवेदन कर रहा हूं बड़े आनंद के साथ इस सभा की द्वितीय शुरुआत अध्यात्म के धरातल पर खड़े होकर के हम सब करते हैं। संसार में सब कुछ हो लेकिन यदि अध्यात्म नहीं हो, जीवन में सब कुछ हो लेकिन यदि अध्यात्म का रंग नहीं है तो जीवन बहुत सुना सुना लगता है। अध्यात्म आपके जीवन में आता है लेकिन कब आता है? या तो बहुत सुख में या बहुत दुख में। जिसको आप चाहते हैं वो आपको नहीं चाहता तो आपको लगता है अरे यार संसार में कोई अपना नहीं है। और ये संत उस अध्यात्म को प्रतिपल प्रतिक्षण जीते हैं। चलते हैं उस अध्यात्म की सभा की शुरुआत करने के लिए इस मंच के अगले क्रम में मैं चित्र के विमोचन के साथ चेतना के विमोचन की चर्चा करने के लिए आगे बढ़ रहा हूं। बहुत सम्मान के साथ आदरणीय आर सी गांधी साहब, आदरणीय सुभाष जी बड़जात्या साहब, नेपाल से पधारे हमारे सांसद साहब, आदरणीय अध्यक्षा जी, आदरणीय मुन्नालाल जी पहाड़िया, पैठन दिगंबर जैन समाज के अध्यक्ष मांगी तुंगी दिगंबर जैन सिद्ध क्षेत्र के अध्यक्ष और नेपाल से आए हुए चारों समाज के गणमान्य अध्यक्ष, मैं बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं आज के इस चित्र के विमोचन के लिए बहुत आनंद के साथ औरंगाबाद दिगंबर जैन समाज के अध्यक्ष भी हमारे बीच में आएंगे और आज के इस चित्र विमोचन के साथ हम इस चेतना के विमोचन के लिए भी आगे बढ़ेंगे। खूब आनंद के साथ अपने दोनों हाथों को उठाइएगा।
केकड़ी के नगर पालिका के चेयरमैन आदरणीय अनिल जी मित्तल भी साहब, अनिल साहब, अनिल जी मित्तल साहब भी आएंगे और खूब आनंद के साथ आज के इस चित्र के विमोचन के लिए आदरणीय सरिता जी।
हुआ है संतों का समागम यहाँ। आइए वो लोग वहां चित्र विमोचन कर रहे हैं, आप अपने दोनों हाथों को खोलिएगा और पूरे आनंद के साथ बोलिए आचार्य गुरुवर पुष्पदंत सागर जी महाराज की, अंतर्मना गुरुदेव प्रसन्न सागर जी महाराज की। हुआ है संतों का समागम यहाँ, हुआ है संतों का समागम यहाँ, मिली है रत्नत्रय की वो धारा यहाँ। के आजा आजा ओ ना जा ना जा ओ राही अलबेले, छोड़कर सारे जग के झमेले, छोड़कर सारे जग के झमेले। और दोनों हाथों की। हुआ है संतों का समागम यहाँ, मिली है रत्नत्रय की वो धारा यहाँ। के आजा आजा ओ ना जा ना जा ओ राही अलबेले, छोड़कर सारे जग के झमेले, छोड़कर सारे जग के झमेले।
इस सभा को एक कदम और आगे लेकर के चलते हैं और निश्चित किसी विचारक ने खूब अच्छा लिखा है कि मां से बड़ा न तीर्थ जग में ये ही बद्रीनाथ है, मां से बड़ा न तीर्थ जग में ये ही बद्रीनाथ है, इसी मां ने जन्म दिया था तभी तो आदि नाथ है। निश्चित एक दीपक यहाँ जो तीन दीपक जल रहे हैं, ये दीपक भी उस मां की ऊर्जा, उस मां के ओज, उस मां के तेज का प्रताप है। हम चलते हैं अगली निष्ठा का दीप जलाने के लिए बहुत सम्मान के साथ मातोश्री अंतर्मना मुनिश्री, जो आज बहुत बड़े महाराज हैं लेकिन बहुत छोटे थे जब जिनकी गोदी में खेले और जिन्होंने अपनी कुक्षी में अवेरने का सौभाग्य जिनको प्राप्त किया है, ऐसी मातोश्री शोभा देवी जी को बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं। आवाज लगा रहा हूं परम पूज्य एक ऐसी महिला जो चार पीढ़ियों से संतों को देख रही है, जिनके ससुर जी मुनि थे, जिनके श्रीमान जी मुनि हैं, जिनके बेटे मुनि हैं और निश्चित आगे वो भी आरिका बनकर अपने जीवन की समाधि करेंगी, ऐसी आरिका आदरणीय माता श्री पन्ना देवी जी। और एक और महिला आदरणीय भंवरी दादी जी, जिन्होंने बहुत लंबे समय तक और आज भी अपने आप में इतनी ठोस चारित्र की धनी है, ऐसे आदरणीय भंवरी मम्मा, सब लोगों को बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं। आवाज लगा रहा हूं महोत्सव की अध्यक्षा आदरणीय सरिता जी को साथ में आवाज लगा रहा हूं हमारी राजकुमारी जी को, साथ में आवाज लगा रहा हूं हमारे थाईलैंड के केंद्रीय मंत्री साहब को। सब लोग आकर के आज के दीप प्रज्वलन की दिव्य यात्रा को पूरा करने के लिए हमारे साथ होंगे। खूब आनंद के साथ फ्रांस की जर्नलिस्ट को भी मैं आवाज लगा रहा हूं, गीतिका जी को, खूब आनंद के साथ आपको भी निवेदन कर रहा हूं। महिला शक्ति हमारे देश की सबसे बड़ी शक्ति है। आदरणीय रमीला दादी जी को भी आवाज लगा रहा हूं कि आए और आज की इस दीप निष्ठा की यात्रा को, दीप प्रज्वलन की यात्रा को आगे लेकर के चले। आइए,
दूर अंधेरे हो जाए हो जियारा,
इसी संदर्भ में आवाज लगा रहा हूं इंदु जी मित्तल को भी और मुर्शिदाबाद महिला सभा की मंत्राणी आदरणीय निरुपमा जी छाबड़ा को भी आवाज लगा रहा हूं कि वे भी निष्ठा के दीप में हमारे साथ होंगे। माताएं आ रही है, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि कल भी मैंने कहा था कि कन्या का दान तो संसार का हर परिवार करता है, लेकिन ये दो माताएं पुत्र का दान करके बैठी है। एक बार जोरदार तालियों के साथ।
दूर अंधेरे हो जाए हो जियारा जीवन में, ज्ञान का दिया जला दो गुरु तुम आज मेरे अंतर मन में। आप लोग हल्की हल्की तालियां बजाते रहे साथ में, पूरे मन के साथ। बोलिए आचार्य गुरुवर पुष्पदंत सागर जी महाराज की, दोनों हाथ खोल के। दूर अंधेरे हो जाए हो जियारा जीवन में, ज्ञान का दिया जला दो गुरु तुम आज मेरे अंतर मन में। अंतर मन में दीप जलाया, तमस मोह का आपने मिटाया। अंतर मन में
आवाज लगा रहा हूं निष्ठा के दीप प्रज्वलन के बाद हमारे बीच इसी क्रम में महानगर मुंबई से आचार्य सन्मति सागर जी के परम भक्त श्रीमान कमल कुमार जी कासलीवाल साहब हैं। मैं बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं उनको, और अंतर्मना के परम लाडले भक्त आदरणीय मुन्ना लाल जी साहब को भी आवाज लगा रहा हूं। मुन्ना सेठ, जिनके नाम के आगे ही सेठ जुड़ा है, ऐसे ही नाम से भी बहुत बड़े नाम भी मुन्ना सेठ और दिल से भी सेठ आदमी, ऐसे मुन्ना भैया को आवाज लगा रहा हूं। साथ में आवाज लगा रहा हूं बंटी भैया जो अहमदाबाद से हमारे बीच में है, एक ऐसा नौजवान जो इस तरह की ऊर्जा अपने भीतर में रखता है कि यदि हम उससे कहें कि भैया सौ गाड़ी सौ बसें गिरनार लेकर के जाना है तो ठीक है। ऊर्जा जिसके जीवन में है, तन सबसे बड़ा दान है, तन का दान, मन के साथ उस तन को जुड़ना, क्योंकि धन को देने वाले तो खूब मिलते हैं, लेकिन तन और मन से करने वाले बहुत बिरले लोग होते हैं। मैं बहुत सम्मान के साथ आवाज लगा रहा हूं कि श्रीफल भेंट करके आ... मैं अब निवेदन कर रहा हूं सभी लोगों से,
हेलो। कहीं दूर जब दिन ढल जाए, गुरु भक्ति के भाव जगाए, चरणों में आए। कहीं दूर जब दिन ढल जाए, गुरु भक्ति के भाव जगाए, चरणों में आए।
चलते हैं अध्यात्म की इस दिव्य यात्रा को आगे लेकर के चलने के लिए मैं परम वंदनीय, जितना भी आज अनूठा आयोजन दिख रहा है, यदि किसी के विचारों पर ये आया था, यदि किसी ने विचार किया था, इस विचार को करने के लिए आपको पता है एक छोटा सा घर या एक छोटा सा आयोजन करते हैं तो आप कितनी मेहनत करते हैं। इस पूरे आयोजन में जिन्होंने अपनी ऊर्जा को, चेतना को यहां तक हमारे सामने रखा है, ऐसे परम वंदनीय परम पूज्य मुनि श्री पीयूष सागर जी के श्री चरणों में कोटिशः प्रणाम निवेदन करता हूं और प्रार्थना करता हूं कि अपनी मंगल देशना से हम सबको कृतार्थ करें। नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी। भैया महाराज जी का माइक सेट करें, चालू करें।
ओम नमः सिद्धेभ्यः। ओम नमः सिद्धेभ्यः। बोले अनंतानंत सिद्ध परमेष्टि भगवान की। गाय तो महिमाए ते, गाय तो महिमाए ते, पद्मया सहिताय ते, पद्मया सहिताय ते। नतपाल महाराज गीतानुत्तमाक्षर रक्ष माम तनु त्यागी जरामल पातना अविद्या वर्धमानेन श्रेयोर्गुरु संजयन, अविद्या वर्धमानेन श्रेयोर्गुरु संजयन। नमे मान नमा मेन मान मान नमा नमा मना मोनो नमो नाम नम नो मनो मना। हे प्रभु, आप वीतरागी हैं, सर्वज्ञ हैं, हितोपदेशी हैं, अनंत सुख, अनंत दर्शन, अनंत ज्ञान, अनंत बल से युक्त हैं। मैं संसार के दुखों से घबराकर आपकी शरण में आया हूं और जो आपकी शरण में आता है आपके चरणों में नमन करता है, वह दिव्य ध्वनि का स्वामी बनता है, अर्थात उसके मुख से हित मित प्रिय वचन निकलते हैं। बोलिए देवाधिदेव श्री एक हजार आठ विघ्नहर चिंतामणि पार्श्वनाथ भगवान की, बोले जिन शासन के नियंता भगवान महावीर स्वामी की, बोले परम पूज्य चारित्र चक्रवर्ती आचार्य श्री शांति सागर जी महाराज की, बोले परम पूज्य आचार्य श्री वर्धमान सागर जी महाराज की, बोले परम पूज्य गुरुदेव तपस्वी सम्राट आचार्य श्री सन्मत सागर जी महाराज की। जोर से मत बोलना, लेकिन प्रेम से जरूर बोलना, आनंद से जरूर बोलना, क्योंकि आप आकाश तो गुंजायमान नहीं कर सकते, लेकिन अपनी आवाज तो जरूर गुरु चरणों तक पहुंचा सकते हैं। बोले परम पूज्य गुरुदेव वात्सल दिवाकर पुष्प प्रणीत आचार्य श्री पुष्पदंत सागर जी महाराज की, बोले परम पूज्य तपाचार अंतर्मना मुनि प्रसन्न सागर जी गुरुदेव की, बोले अहिंसामय विश्व धर्म की। आप सबके भीतर दिव्य प्रेम रूपी शक्ति विद्यमान उसे मैं नमन करता हूं, मेरा प्रेम स्वीकार करें। दूर दूर से, यूं कहें देश के हर भाग से, जहां भी अंतर्मना के चरण पड़े उस नगरी से आप यहां पर अंतर्मना के उनको जन्मदिन की शुभकामनाएं देने के लिए यहां पर उपस्थित हुए, इसके लिए हम सभी सौभाग्यशाली हैं। मकान की नींव ना हो तो मकान गिर जाता है, बारिश के समय सिर पर छाता ना हो तो इंसान भीग जाता है, और जीवन में यदि गुण ग्रहण का भाव ना हो तो जीवन खराब हो जाता है। सूर्य के प्रकाश के महात्म के समझने के लिए आंखें खुली जरूरी हैं। करुणा के अधिकारी बनने के लिए हृदय कृतज्ञता से भरा होना अत्यंत जरूरी है। परमात्मा के उपकारों को शायद सभी समझते हैं कि जो कुछ है परमात्मा की कृपा से हो रहा है, लेकिन उन गुरु, उन माता पिता के उपकारों को क्या समझने का प्रयास किया? सोचो, सद्गुणों के, सत्कार्यों के, नैतिकता के या आध्यात्मिकता के क्षेत्र में जो भी व्यक्ति आगे बढ़ना चाहता है उसे वास्तविक स्थिति से, धरातल से होकर के गुजरना पड़ता है।
क्रिकेट के मैदान में एक खिलाड़ी बैटिंग करने के लिए उतरता है, गेंदबाज बॉलिंग कर रहा है, उसे आउट उसका सहयोग करने के लिए दस खिलाड़ी तैयार हैं। जो बैटिंग करने के लिए आया है उसे वे ग्यारह जने मिलकर के आउट करना चाहते हैं कि वो किसी तरीके से आउट हो जाए, बाहर हो जाए बस। लेकिन फिर भी वो खिलाड़ी धैर्यपूर्वक न केवल अपने विकेट को बचाता है बल्कि रन को भी बनाता है। और यदि विकेट को इस संसार में इतनी सारी विषमताओं के बीच में, इतनी सारी चकाचौंध के बीच में, इतने सारे भौतिक संसाधनों के बीच में यदि कोई अपने विकेट को बचा करके अपनी साधना आराधना के माध्यम से, तप के माध्यम से आनंद की प्रसन्नता की ऊंचाइयों को छू रहा है तो अंतर्मना गुरुदेव मुनि प्रसन्न सागर जी महाराज हैं। अंतर्मना को देखने के बाद मैं सोचने लगा, एक चिंगारी हजारों वृक्षों को जला सकती है, फिर क्या कारण है आपने एक बार उपवास कर लिया फिर दोबारा उपवास, आपने छियासी दिन की सिंहनिष्ठित व्रत की साधना की, उसके बाद एक सौ छियासी दिन की सिंहनिष्ठित व्रत की साधना, उसके बाद चौसठ रिद्धि के व्रत किए, छाछठ कहलाए चौसठ, बत्तीस उपवास किए पैंतीस कहलाए बत्तीस, कमाल की बात। फिर एक उपवास एक पारणा, और अभी भी लगातार आज जिनका चौदहवां उपवास चल रहा है। सोचो जरा, आखिर इसका रहस्य क्या है? याद रखना, एक चिंगारी हजारों वृक्षों को जला सकती है, परंतु बारिश की एक बूंद फसल को पैदा नहीं कर सकती। फसल तो तभी पैदा होगी जब बारिश समय समय पर लगातार होती रहे, तो अच्छी फसल पैदा हो जाती है। बस शायद यही रहस्य रहा होगा कि हमारी साधना, आराधना, उपासना, एक बार की साधना, आराधना, उपासना सफलता नहीं देती, बल्कि यूं कहें खून पानी को एक कर देने वाली, सुख शीलता व स्वच्छता को चुनौती देने वाली अनेक बार की साधना के बाद सफलताएं चरण चूम लेती हैं। तो इसका ज्वलंत उदाहरण है अंतर्मना गुरुदेव मुनि प्रसन्न सागर जी महाराज। शरीर तंदुरुस्त है, मन स्वस्थ है, परिवार अनुकूल है, उत्तम सामग्री है, सतत भी भरपूर है। ऐसी अनुकूलताएं होने के बाद भी यदि हम सत्कार्य में प्रवृत्त नहीं होते और अकार्य से निवृत्त नहीं होते, सद्गुणों के विकास के लिए गंभीर नहीं बनते और दुर्गुणों का नाश करने के लिए उत्साहित नहीं होते, तो कर्म सत्ता की दृष्टि में हम तिरस्कार पात्र बने बिना नहीं रहे।